देखिए जिसे हम संस्कार कहते हैं वो एक समाज का समूहिक कर्म है इस संस्कृती में हमने संस्कार बनाए रखने के लिए बहुत सी चीजें की आज भी गाउं में कई बार हिंसक जड़पे हो जाती हैं अगर ऐसे लोगों के बीच विवा हो जाए जो अपने कुलवंश को मिला देते हैं जो एक तरह से अपने कुलवंश की रेखा को धुंदला कर देते हैं ये कोई उंच नीच की बात नहीं है वो इसे बनाय रखे हुए हैं ताकि इस कुल इस कुलवंश के लिए उनके पास एक देवता होंगे जिसे उन्होंने बनाया है वो सिर्फ उसी कुलवंश के लिए मददगार होते हैं इसे ही कुल देवता कहते हैं वो सिर्फ उसी कुलवंश के लिए मददगार होते हैं इसलिए सिर्फ उसी कुल के लोग उस मंदिर में जाते हैं बाकी नहीं जाते हैं क्यूं जवंच ठीक है, उनकी शादी हो सकती है, इनकी शादी नहीं हो सकती, इस तरह से वो तै करते हैं, क्यूंकि आजकल इन्हें गोत्र आदी कहते हैं, अब इसे भगवास मान कर नश्ट किया जा रहा है, हाँ इसके नाम पर कुरूरता पूर्ण चीजे हुई हैं, ये सच है, मगर पहले एक बहुत गहरी समझ थी, क्यूंकि शिक्षा ऐसे ही दी जाती थी, जब कोई यूनिवर्सिटी, कोई स्कूल, कुछ नहीं होते थे, ये संस्कृती अपना हुनर, आसानी से हजारों सालों तक आगे प्रदान करती रही, क्यूंकि उन्होंने संस्कार को बनाए रखा, उदाहरन के लिए मान लेते हैं, आप जानते हैं आचारे होते हैं, जो एक विशेश जाती अकुल है, इसी तरह इसमें सुनार हैं, बढ़ही हैं, लोहार हैं, जो लोग कारिगर हैं, मगर एक सुनार की बेटी, लोहार के बेटी से शादी नहीं करेगी, वे वहीं शादी करे क्योंकि ये संस्कार हैं, देखिए ऐसा लग सकता है, अरे ऐसा कैसे हो सकता है, क्यों कोई किसी भी परिवार में जन्म लेकर ये काम नहीं सीख सकता, ये अलग बात है, मगर ऐसा पाया गया है, चुहों के साथ एक प्रयोग किया गया, उन्होंने ये किया, उन्होंने किसी चीज वगेरा पर एक चैरी ब्लॉसम की खुश्बू डाली, जब चुहा उसे खाने गया, तो उन्होंने कुछ बार उसे बिजली का जटका दिया, और आपको पता है, चुहे की अगली साथ पीडिया, कभी चैरी ब्लॉसम की खुश्बू के आसपास भी नहीं गई, चैरी ब्लॉसम की गंध का मतलब उन्हें भाग जाना है, क्यूंकि ये संसकार है, जो उन्हें माबाप से मिल रहे हैं, ये सूचना ट्रांसफर हर समय चलत अब हम बात करते हैं कि कैसे पेड आसपास में लेंदेन करते हैं, ये सब जब हम पहले बोलते थे तो इसे मुर्खता समझा जाता था, जैसे मेरी परदादी, सिर्फ चिडिया और चींटियों वग्यारा को खाते देख, उनकी आँखों में आसु आ जाते थे, और अगर अधिरे इस बारे में बाते हो रही हैं, मगर सिर्फ बहुत एक संदर्व में, किस तरह शारीरिक रूप से पोशन मिल रहा है, ऐसा हो रहा है, ये साजा हो रहा है, ये सब, मगर बहुत एक चीजों से परे, जीवन है, जिसमें लेंदेन हो रहा है, तो उन्होंने लोगों प गोन और वो जीवन शेली स्वभाविक रूप से आ जाती है। ये सारी चीजें बिगड गई जब लोगों ने एक दूसरे में भेदभाव करना शुरू कर दिया। सुनार को लगता है कि वो लोहार से श्रेष्ट है और आप जानते हैं ऐसी समस्याइं बाद में आएं मगर जिस तरह से उसे बनाया गया था वो ग्यान, कुशलता और तमाम तरीके प्रदान करने का एक परफिक्ट तरीका है मगर वो सब अब बिगड गया है अब कोई फाइदा नहीं है हम वैसे भी उसे नहीं कर सकते हैं तो जिसे आप संस्कार कहते हैं वो एक सामाजिक कर्म है और जैसे कि मुंबई में रहते हुए क्या आपके अंदर एक मुंबई वाला संस्कार नहीं है ना उसका अपना संस्कार है तो इसी तरह हर समुदाय, हर समाज के अपने संसकार हैं और लोग संसकार से भी अपना जीवन अच्छा या बुरा बना लेते हैं संसकार से उपर उठने के लिए आपको आध्यात्मिक प्रक्रिया की जरूत होती है वरना कोई इंकार नहीं कर सकता कि वो अपने परिवार, समाज, कैसी भी धार्मिक क्रियाओं से प्रभावित नहीं रहे हैं उन चीजों को ना करते हुए भी प्रभावित होते हैं है न जो मजबूती से आध्यात्मिक प्रक्रिया पर है सिर्फ वो ही वातावरन से प्रभावित नहीं होता वो उसके उपर उड़ जा दा